कुछ दिन पहले मैं अपने एक दोस्त को मिलने गया था तो जाते बराबर ही उसने मुझे एक क्वेश्चन पूछा कि यार बोले, बहुत दिनों से मैं तेरा वेट कर रहा था। तथागत बोले, मुझे मेरे बच्चों को रेसिडेंशियल स्कूल में भेजना है, वो भी सेवन स्टैंडर्ड में पढ़ रहा है। वो मैंने बोला, रेसिडेंशियल स्कूल में क्यों भेजना चाहता है? तो उसने मुझे एक बात जो बताई है, वो आप उसको गौर से सुनिए कि बोले, मुझे मेरे बच्चे का आईआईटी के लिए प्रिपरेशन करवाना है। तो आईआईटी का प्रिपरेशन जनरली इलेवन स्टैंडर्ड से चालू हो जाता है। अब आप बोल रहे होंगे कि ये सब चीजें आपको मैं क्यों बता रहा हूं, तो ध्यान से सुनिए कि कंपटीशन कितने लेवल पे बढ़ गया है। आज की तारीख में जो बच्चे आईआईटी मेडिकल एंट्रेंस के लिए एग्जाम के लिए जाना चाहते हैं, उनका प्रिपरेशन फिफ्थ स्टैंडर्ड से एट्थ स्टैंडर्ड से अगर शुरू होगा तो नेचुरली आने वाले जीवन में जो बच्चे इलेवन ट्वेल्थ में सीधा जाके नीट या जे डबल ई के प्रिपरेशन कर रहे होंगे, उनके लिए कितना टफ जाएगा। जब मैंने उसको पूछा कि एक साल की फीस कितनी है भाई वहां पर, तो उसने मुझे बताया कि एक साल का लगभग पांच से छह लाख रुपए का खर्चा है। इस चीज के ऊपर मैं ध्यान दे के सोचिए। हम हमेशा बोलते कि पैसा लेके बच्चों को सब मिलता है, जिसके बाद पैसे सब कुछ, ऐसा नहीं होता है। जब से जिस दिन से मैंने उसकी बात सुनी है, मैं उस दिन से ये सोच रहा हूं कि पिछले छह साल से नीट और जे डबल ई का प्रिपरेशन फिफ्थ स्टैंडर्ड से बच्चों का फाउंडेशन कोर्स धीरे धीरे पढ़ाना चालू कर देता हूं। एट्थ स्टैंडर्ड में जैसे ही बच्चे जाते हैं तो जो इलेवन और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाले कोर्सेस है नीट और जे डबल ई के लिए, उसको मैं एट नाइन टेंथ स्टैंडर्ड में ही कंप्लीटली पढ़ा देता हूं, ताकि बच्चों को इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में स्ट्रेस ना रहे। और ये मैं छह साल पहले से कर रहा हूं। अब देखिए कि जिस बात के लिए लोग पांच लाख रुपए छह लाख रुपए खर्चा कर रहे हैं, मैं उसको फ्री में पढ़ा रहा हूं। और फ्री में मैं इसलिए पढ़ाता हूं क्योंकि स्कूल की पॉलिसी ही है कि आने वाले दस सालों में स्कूल जीवन में, एजुकेशन में जो बदलाव आने वाले हैं उसका प्रिपरेशन हम लोग पहले ही कर लेते हैं। दस साल बाद क्या होने वाला है, कौन सा फील्ड जिंदा रहेगा, कौन सा फील्ड रहेगा कि नहीं रहेगा, ये हम लोग पहले ही उसका प्रिपरेशन चालू कर देते हैं। बच्चों को हम बताना चालू कर देते कि आगे वाले जीवन में ये नहीं होगा। अब देखिए कि इस लेवल का प्रिपरेशन हम लोगों ने स्कूल में पहले से ही चालू कर दिया। उस ब्रांड है, उन्होंने भी एट्थ स्टैंडर्ड से जे डबल ई नीट के प्रिपरेशन के क्लासेस को चालू करवा दिया है। अब देखिए आने वाले जीवन में कंपटीशन कितना टफ होगा। अब प्रिपरेशन लोअर क्लासेस से चालू होने की वजह से क्या होगा, आउट ऑफ मार्क्स लेने वाले बच्चों की कैपेसिटी बढ़ेगी। ये बच्चे को कुछ भी नहीं आता, गधे से गधे का बच्चा भी होगा, और अगर वो समझ के चलो आने वाले एंट्रेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन वो अपने लोअर क्लासेस से, माने एट स्टैंडर्ड से फिफ्थ स्टैंडर्ड से चालू करेगा, तो चार पांच साल में वो भी बच्चा रेस दौड़ सकता है। माने आने वाले जीवन में जो बच्चे सिर्फ इलेवन ट्वेल्थ को ध्यान में रख के बोलते कि हमको मेडिकल और इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करना है, उन बच्चों को और कंपटीशन बढ़ेगा, और आज से नहीं करेंगे तो और ज्यादा तकलीफ होगी। अब हमारा सिस्टम ही ऐसा है कि आप बोर्ड एग्जाम में भले ही 99 परसेंटेज ले लो, लेकिन आपको फर्दर एजुकेशन के लिए अगर मेडिकल में जाना है, इंजीनियरिंग में जाना है, आपको क्लास वन ऑफिसर की जॉब चाहिए, तो आपको कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के थ्रू ही जाना पड़ेगा। अब कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के थ्रू ही जाने की अगर सिस्टम में समझ के चलो अरेंजमेंट्स है, तो आप बोर्ड एग्जामिनेशन में कितना भी परसेंटेज ले लेंगे तो उसका इंपॉर्टेंस नहीं बढ़ेगा। इसका मतलब यही है कि आपकी जो कंपटीशन है वो कहाँ से और कब शुरू होने वाली है। हम बहुत सालों से कोशिश करते, छह साल हो गए हमारे पास में फिफ्थ स्टैंडर्ड से जो बच्चे पढ़ते हैं उन बच्चों के लिए हम लोग नीट जे डबल ई के फाउंडेशन क्लासेस पहले से ही चालू कर देते। यूपीएससी का सिलेबस भी हम लोग फिफ्थ स्टैंडर्ड से बच्चों को धीरे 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 पढ़ाना चालू कर देते, और ये सब फ्री है। हमारे यहाँ पर जितने भी नीट जे डबल ई और यूपीएससी के जैसे जो कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के एंट्रेंस एग्जामिनेशन के जितने भी सिलेबस पढ़ाया जाता है वो सब फ्री में हम लोग पढ़ाते हैं। उसके लिए एक रुपया भी फीस में ऐड नहीं है, एक रुपया भी हम लोग अलग से नहीं लेते हैं। छह साल से बच्चों को कंटिन्यूसली पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। बिना बुक्स के बच्चे कैसे पढ़ेंगे? बिना बुक्स के पढ़ेंगे तो कब तक के टिक पाएंगे? बात वहीं पर अटक जाती है। मैं आपको ये सब चीजें क्यों बता रहा हूं, इसका रीजन ये है कि आने वाले दिनों में कंपटीशन बढ़ेगा, और अगर इस कंपटीशन में आपको टिकना है तो तैयारी आपको आज से ही करनी पड़ेगी। आप इलेवन ट्वेल्थ में जाएंगे, फिर बात का बाद में सोचेंगे। अगर आप ऐसा सोच के किसी भी एजुकेशन सिस्टम में टिकना चाहेंगे तो भविष्य में आपका टिकना मुश्किल हो जाएगा। बड़े बच्चे हैं, उनके पास पैसे तो पढ़ा लेंगे, नहीं, आप कहीं पर भी पढ़ो, वहां पर भी वो सब चीजें मिलती ही है, बस आप उसका फायदा लेना नहीं चाहते। तो पहले हमारे यहाँ पर एक एमबीबीएस डॉक्टर्स गेस्ट फैकल्टी थी। अब जब हम लोगों ने उनसे एक टॉक शो में बात करी, तब टॉक शो में उन्होंने बताया कि उनकी मम्मी को भी हमने बुलाया था। फिर हमने मम्मी से बात करने के बाद में बोला कि मम्मी सिर्फ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पढ़ी हुई है। मम्मी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पढ़ी होने के बाद में भी पहली से लेके दसवीं तक के उस बच्ची का जो एमबीबीएस डॉक्टर हुई है, उस बच्ची का पूरा जो होमवर्क था, घर में आने के बाद में क्या पढ़ा है, कैसे पढ़ा है, उस बच्ची से पूरा करवा के लेते थे। हर दिन वो अपना समय में से समय निकाल के मम्मी बच्चे के साथ बैठ के उसका पूरा पढ़ाई लेती थी और बाकी की चीजों के ऊपर में उसके ऊपर में ध्यान देती थी। अब देखिए, सक्सेस यहाँ से तैयार होता है, सक्सेस वहां से तैयार नहीं होता कि आपने बच्चों को बोल दिया कि आप स्कूल में गए, मैंने अच्छे स्कूल में डाल दिया, मैं दिन भर अपना काम करूंगा या अपने काम करूंगी, लेकिन मेरे को कुछ आता नहीं है, मुझे कुछ समझता नहीं है, मुझे ये जमता नहीं है। ऐसे जितने पेरेंट्स बोलने वाले लोग हैं और जिनका घर में बच्चों के ऊपर में ध्यान नहीं है और बच्चों के साथ में पढ़ाई के लिए नहीं बैठते हैं, उनके बच्चे भविष्य में कभी भी रिजल्ट नहीं देंगे। ये मैं ये सब चीजें इसलिए बोल रहा हूं, ये बच्चे और पेरेंट्स आज ही सुन ले कि आने वाला कंपटीशन टफ होने वाला है। जिस एंट्रेंस एग्जामिनेशन का आप बाद में सोच रहे, उसका प्रिपरेशन अगर आप आज से नहीं कर लिए तो भविष्य में आपका नुकसान होगा और आप कहीं पर भी टिक नहीं पाएंगे।